अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल आपके सफ़र यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहता हूं, चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों आज की वीडियो में दोस्तों दुबई से बहुत ही बढ़िया खबर आपको मैं सुनाने वाला हूँ। दो खबरें सुनाऊंगा, दोनों के दोनों बहुत ही अच्छी खबर है। एक तो खबर दोस्तों Multi Entry Visa को लेकर आ रही है और एक खबर दोस्तों आ रही है अननोन बेबी का जो बर्थ सर्टिफिकेट बनता था उसको लेकर। तो सबसे पहले दोस्तों खबर मैं आपको सुनाता हूं दोस्तों, जो अननोन बेबी वहां पे जो जन्म लेता है, यानी दोस्तों बहुत सारे फिलिपिनो वर्कर या फिर कोई भी ऐसी कंट्री के वर्कर जो महिलाएं होती हैं उनका बाप का पता नहीं होता और वो बच्चे को जन्म दे देती है। दूसरों दोस्तों आसान भाषा में नाजायज़ औलाद भी आप समझ सकते हैं। उन लोगों को पहले क्या था कि दुबई में वहाँ पर इस तरह के बच्चे देना वहाँ पर कानूनन जुर्म था, महिलाओं को वहाँ पर इससे प्रॉब्लम भी होती थी और उनका बर्थ सर्टिफिकेट भी नहीं बनता था। पर फाइनली दोस्तों यूएई गवर्नमेंट की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया है कि ऐसा कोई भी माँ यदि कोई बच्चे को जन्म देती है तो उन लोगों का बर्थ सर्टिफिकेट अब बनाया जाएगा, यानी जिनका बाप का कोई अता पता भी नहीं होगा उस बच्चे का भी बर्थ सर्टिफिकेट बनेगा, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। इस सारा कुछ दोस्तों वहाँ पे नियम को ये लागू कर दिया गया। पहले काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी पर अब ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। दूसरी अपडेट की आज साथियों चलते हैं जो कि Multi Entry Visa को लेकर आ रही 90 डेज़ वाला। तो सिर्फ 100 Dirham लगाकर आप Multi Entry Visa को दोस्तों आप ले सकते हैं। इसका दोस्तों प्रोसीड्यूर क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो साथियों जो भी दुबई जो भी दुबई में आप लोग, आपको पता है दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप कतर में होने वाला है, तो कतर में फीफा वर्ल्ड कप को लेकर आप यदि Multi Entry Visa लेना चाहते हैं तो 100 Dirham लगाकर आप ले सकते हैं। अब दोस्तों Multi Entry Visa सबसे अच्छा फ़ायदा इसमें यह होता है कि आप जितनी बार चाहें उतनी बार आप अप एंड डाउन कर सकते हैं, यानी दोस्तों कोई इसमें लिमिट नहीं होगा कि आपको आप एक बार दुबई छोड़ के कतर चले गए फिर दुबई नहीं आ सकते हो। आप दुबई छोड़ के कतर भी जाइए, कतर से दुबई आइए, दुबई से फिर कतर जाइए, कोई दिक्कत नहीं होगा। इसीलिए इसका नाम दिया जाता है Multi Entry Visa. सबसे बड़ा दोस्तों इसमें वीज़ा का प्रोसीड्यूर इसमें ये होगा कि जिनके पास हैया कार्ड होगा। अब दोस्तों हैया कार्ड क्या होता है, इसके लिए यदि मुझे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके पूछते हो तो मैं इस पर सेपरेट वीडियो बना दूंगा। पर हैया कार्ड जिनके पास भी होगा उन्हीं लोगों का दोस्तों वही लोग 100 Dirham लगाकर Multi Entry Visa को ले सकते हैं। पहले तो शायद 30 दिनों का मिलेगा, उसके बाद उसके एक्सटेंड करके 90 दिनों का किया जा सकेगा। तो जो भाई लोग हैया कार्ड आप लोग के पास मौजूद है तो जाकर आप Multi Entry Visa आप ले सकते हैं, कतर जा सकते हैं और घूम फिर के आप वापस दुबई आ सकते हैं। तो दोस्तों ये छोटी सी जानकारी थी जो मैं आप तक शेयर करना चाहता था। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।